Hello everyone, welcome back to our channel. आज मैं आपके साथ अगेन हेयर कलर के ऊपर वीडियो डालने वाली हूँ। तो हेयर कलर जो नेचुरल तरीके से है, that means मेहंदी, मुझे काफ़ी पसंद है मेहंदी के थ्रू अपने बाल को कलर करना। बट मैंने नूपुर ट्राई किया है, निशा ट्राई किया है, मैंने बहुत सारे मेहंदी ट्राई किए, बट उस तरह का कलर तो नहीं आया, बट मेरे हेयर बहुत ज़्यादा डैमेज ज़रूर हुए। तो फर्स्ट टाइम मैंने यूज़ किया एंड काफ़ी अच्छा लगा, इसलिए वीडियो आपके साथ शेयर कर रही हूँ। एंड ये प्रोडक्ट है खादी का। Khadi one of the best brand है नेचुरल प्रोडक्ट्स को लेकर, जो नेचुरल इंग्रेडिएंट्स को यूज करता है। तो उन्हीं ने इतनी अच्छी एक मेहंदी पैक हमारे साथ शेयर किया, जिसके थ्रू आप अपने बाल को नेचुरली नेचुरल तरीके से कलर कर सकते हो। तो मैंने जो शेड लिया है वो ब्राउनिश शेड है, मुझे ब्राउनिश शेड बहुत पसंद है। अगर आपको पसंद ना हो तो ब्लैक में भी अवेलेबल है, तो आप ब्लैक भी चूज कर सकते हो। तो ये एक आप देख सकते हो आईएसओ का सर्टिफाइड कंपनी है खादी, तो आप इसके इंग्रेडिएंट को लेकर भी निश्चिंत रह सकते हो कि आपके बाल हेयर फॉल नहीं होंगे, आपके बाल को ये नुकसान नहीं पहुंचाएगा। तो मैंने अभी तक दो बार इसे अप्लाई किया है। मैं इसे मंथली बेसिस अप्लाई करती हूँ। कभी भी मेहंदी आप फिफ्टीन डेज़ के गैपिंग पे इस्तेमाल करो, हमेशा मेहंदी अप्लाई नहीं करना चाहिए, आपको फिफ्टीन डेज़ का गैप लेना चाहिए या फिर आप मंथ में एक बार अप्लाई कर सकते हो। सबसे अच्छी बात यह है कि आपको इस मेहंदी को ओवरनाइट सोक करके नहीं रखना। मुझे कई बार इस बात की इशू होती थी कि मैं कई बार भूल जाती हूँ कि ओवरनाइट आपको मेहंदी को डाल के रखना है, पर इसके साथ बिल्कुल भी ऐसा नहीं है। आप, आप इसको लगाने से पहले पाँच से दस मिनट पहले डालो एंड अपने बाल में इसे दो से तीन घंटे के लिए छोड़ो। एंड ये बहुत नेचुरली अभी सिर्फ दो बार यूज करने के बाद ही मेरे बाल में एक अच्छा खासा ब्राउनिश शेड आ गया। प्राइस आप देख सकते हो सेवेंटी रुपीज़ है, थोड़ा सा प्राइसी है पर ठीक है, अगर आपके बाल को ये नुकसान नहीं पहुंचा तो seventy rupees I think quite affordable range है। इस तरह का अंदर में आपको छोटा-छोटा पैक मिलेगा, तो ये भी आपको यूज करने में थोड़ा सा इजी करेगा। अब जितनी आपको यूज हो उतना आप कर लो। पाँच मिनट पहले आपको डालना है, यहाँ पे इंस्ट्रक्शंस गिवन है। दो से तीन घंटे आप अपने बाल में डालो एंड पानी से उसे धो लो एंड बहुत ही नेचुरल तरीके से आप।